आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, एक जिज्ञासा आई है कि जिज्ञासा है और एक तरह से आरोप भी है, क्योंकि यह जिज्ञासा एक नास्तिक भक्त का है। उनका कहना है कि किसी भी धर्म का फैलाव एक विशेष ज्योग्राफिकल रीजन में ही हुआ है। फिर वहाँ से धीरे धीरे मतलब वहाँ से उसकी उत्पत्ति हुई है, फिर धीरे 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 वो अन्य स्थानों में फैला है, कई लोगों को अपना अनुयायी बनाया है। तो इससे सिद्ध होता है कि ये सारे जो धर्म हैं, ये मनुष्य के द्वारा कृत हैं और झूठे हैं। इस कारण यह झूठे हैं। अगर सच्चाई होती तो यह ईश्वर प्रदत्त ही होता ना। इसको फैलाने की क्या ज़रूरत है? सब जगह एक साथ सबको मिलता, वह चीज़ उपलब्ध होती सभी को। लेकिन बताना पड़ रहा है, सिखाना पड़ रहा है, समझाना पड़ रहा है और अनुयायी बनाना पड़ रहा है, चेले बनाने पड़ रहे हैं, संप्रदाय बढ़ाना पड़ रहा है, संसाधनों की ज़रूरत है, आदमियों की ज़रूरत है। इसका मतलब आदमियों का खेल है यह। तो इससे यह सिद्ध होता है कि सब झूठे हैं। इनके तर्क में सच्चाई तो कुछ है, मैं यह नहीं कहता हूँ सच्चाई नहीं है, परंतु यह सही तभी है जबकि यह सब सब पर लागू हो जाए। सनातन धर्म में यह लागू नहीं होता है। आप समझिए क्यों नहीं लागू होता है। जैसे कि मान लीजिए कि वैज्ञानिकों ने खोज किया, तो जो खोज किया उन्होंने, तो वो तो यहाँ पर पहले से मौजूद था। गुरुत्वाकर्षण शक्ति की खोज की वैज्ञानिकों ने, खोज किया चुंबकीय शक्ति की, वैज्ञानिकों ने खोज किया विद्युत शक्ति की, वैज्ञानिकों ने खोज किया प्रकाश शक्ति की। तो ये तो यहाँ पहले से ही मौजूद थे।
फिर क्यों नहीं सभी व्यक्ति को मालूम पड़ गए? और आज भी क्यों नहीं सभी व्यक्ति को मालूम है? आज भी क्या सभी व्यक्ति को मालूम है, है कि गुरुत्वाकर्षण शक्ति क्या है, कि विद्युत शक्ति क्या है, इसका कैसे प्रयोग करते हैं? आज भी नहीं मालूम है। तो विज्ञान के जो रहस्य हैं, जो प्राकृतिक हैं, वे सभी को नहीं मालूम है। सनातन धर्म ने कभी कोई मनगढ़ंत बात नहीं की है। अन्य धर्मों ने मनगढ़ंत बात की है। मनगढ़ंत बातें करना वह जो है सार्वभौमिकता का परिचायक नहीं है। वह निश्चित रूप से सिर्फ मनुष्यों की फिजूल कल्पना है, जिसको कि फैलाने के लिए, बताने के लिए संसाधनों की और आदमियों की ज़रूरत पड़ती है और एक ज्योग्राफिकल लोकेशन में होता है, उसको धीरे धीरे फैलाया जाता है। परंतु सनातन धर्म में क्या है कि इस अस्तित्व में जो कुछ भी है उसको उन्होंने प्रयोग के द्वारा, साधनाओं के द्वारा उनको जाना है। जैसे कि हमारे श्वास प्रश्वास का क्या प्रभाव है। श्वास प्रश्वास तो सभी में है, चल रहा है, अरे चाहे मनुष्य यहाँ का हो चाहे मनुष्य अंटार्कटिका का हो, लेकिन श्वास प्रश्वास को हम जब बदल देते हैं तो उससे हमारे शरीर में क्या रिएक्शन होता है, क्या व्यवहार होता है, यह तो खोज करनी पड़ती है ना। तो यहाँ के संतों ने यही तो खोज किया है। विचार तो यहाँ के भी लोगों का है और विचार तो इंग्लैंड और अमेरिका, जापान में भी है, सभी जगह के लोगों के पास विचार है। लेकिन श्वास का विचार शक्ति से क्या संबंध है और विचार शक्ति का श्वास से क्या संबंध है, फिर श्वास का इस शरीर के भौतिक प्रकटीकरण से क्या संबंध है, रोग से क्या संबंध है, यह तो खोजना पड़ता है, आविष्कार करना पड़ता है, शोध करना पड़ता है इसके लिए। तो यही तो यहाँ के संतों ने किया है। तो आविष्कार यहाँ तक है, हालांकि उसका जो अंदर संबंध है, कनेक्शन है, उसका उपयोग है, उसका एप्लीकेशन है, वह तो आपको बताना पड़ेगा, वह जानना पड़ेगा। तो उसका शोध तो करना पड़ता है। तो उपलब्धता के रूप में, ईश्वरीय उपलब्धता के रूप में, सार्वभौमिक उपलब्धता के रूप में तो यह है, परंतु इसका उपयोग कैसे हो सकता है, इसके गहरे हमारे और राज क्या हैं, इसको तो शोध करना पड़ता है। यह भी उपलब्ध है, परंतु शोध करना पड़ेगा। यह उपलब्ध है छुपे अर्थ में। जिस तरह से अग्नि छिपे अर्थ में है, उसका अग्नि का आविष्कार भी तो मनुष्य को करना पड़ा कि कैसे अग्नि जलाएं।
तो अग्नि तो उपलब्ध थी, लेकिन उसको जलाने का तरीका, मेथड वह उपलब्ध कहाँ था? तो उसको लोगों ने खोजा ना, पहले चकमक पत्थर से आग लगाया, फिर धीरे धीरे समझने लगे किस किस चीज़ से आग लगती है और कौन कौन चीज़ में आग लगाई जा सकती है। तो इसको तो शोध करना पड़ता है। तो ये आविष्कार है। इसी तरह से सनातन धर्म में जितनी भी चीज़ें खोजी हैं, वे आविष्कार हैं। तो ईश्वर की उपलब्धता तो है, हर समय है, पहले भी थी, आज भी है, सभी जगह है, सदैव है। परंतु उसकी उपलब्धता है, इसको खोज देगा कौन? इसको भी तो खोजना पड़ता है। प्राण शक्ति उपलब्ध है, इसको खोजना पड़ेगा। हमारे विचार कैसे पुष्ट और दृढ़ हो जाएँगे, उसको खोजना पड़ेगा। किन सिद्धांतों पर यहाँ पर गतिविधियाँ हो रही हैं, क्रियाकलाप हो रहे हैं, इसे खोजना पड़ता है। उपलब्ध तो है, आज भी है, पहले भी था, परंतु इसे बिना खोजे उपलब्ध नहीं है, होते हुए भी उपलब्ध नहीं है। लकड़ी में आग होते हुए भी नहीं है। आग है जब हम उसे जलाएँगे तभी उसमें आग है, नहीं तो कैसे आग है? तो हम जलाएँगे, जलाने के लिए हमें खोज करनी पड़ेगी ना कि फॉस्फोरस लाना पड़ेगा, उसको इकट्ठा करना पड़ेगा, उसे फोड़ेंगे। बम हमने बनाए, बड़े बड़े बम बनाए, वो बम में जो शक्ति है वो पहले भी उपलब्ध थी, परंतु उसको बनाने का खोज तो करना पड़ा। तो उसी तरह से शक्तियाँ यहाँ उपलब्ध हैं, एक से एक विस्फोटक शक्तियाँ उपलब्ध हैं। तो वे विस्फोटक शक्तियाँ हमारे में भी हैं, बाहर भी हैं, उनकी खोज होती है और कैसे खोजते हैं उस तरीके को बताया जाता है, उसका कैसे उपयोग कर सकते हैं अपने हित में, अपने कल्याण में, अपने दुख दर्द को निवारण करने में। आखिर रोग है, रोग की उपलब्धता है, तो आखिर दवाइयों की हम खोज करते हैं ना। तो इन्हीं जो यहाँ पर जो मौजूद तत्व हैं, इन्हीं से तो दवाई बनाते हैं, उसकी खोज करनी पड़ती है। वैक्सीन की हमने खोज की ना कि कितनी मात्रा में उसी से हम लेंगे तो करेंगे, तो तो यह तो उपलब्ध था, परंतु उसकी खोज हुई, वो पता लगाया गया कि इससे ऐसा फायदा हो सकता है। तो इसी तरह से उपलब्ध तो यहाँ पर है, ईश्वर तत्व उपलब्ध है, आत्म तत्व उपलब्ध है, मनस तत्व उपलब्ध है, परंतु इन तत्वों की उपलब्धता, इनकी उपादेयता हम शोध करके ही पता लगाते हैं। और शोध करके पता लगाते हैं, जब पता लग जाता है तो फिर अन्य को बताते हैं। जिसने अपना पूरा जीवन खपाया इसी में, उसे कुछ ना कुछ उपलब्ध होता है ना। इसीलिए कोई आयुर्वेदिक दवा बना लेता है, कोई एलोपैथिक दवा बना लेता है, तो संसार को देता है, बताता है। उसी तरह से साइकोलॉजिस्ट हैं, वो साइकोलॉजी का पता लगाते हैं ना कि आखिर किन किन मनोभावों से किन कैसे कैसे विकार आ सकते हैं, किन किन मनोभावों से क्या क्या शरीर में इफेक्ट आता है। तो इनकी खोज होती है।
मानसिक स्तर पर खोज होती है, शारीरिक स्तर पर होती है, प्राण स्तर पर होती है, श्वास स्तर पर होती है, अंगों के स्तर पर होती है। हर तरह के स्तर पर अलग अलग तरह की घटनाएँ हैं जिसे खोजना पड़ता है। और उससे हमें अलग अलग नियम की भी जानकारी होती है कि किन नियमों के तहत ये सब घटनाएँ घट रही हैं। यानी जो हमारे सामने परिणाम आते हैं, उस परिणाम के पीछे कॉज कौन थे, उसका हमें पता चलता है। और जब उसका पता चलता है तो उसको हम बताते हैं लोगों को, बताना चाहिए, तभी वो आगे बढ़ता है। तभी हम अन्य पीढ़ी से कुछ अपेक्षा कर सकते हैं कि यह जो है, आप यहाँ तक हम पहुँचा दिए हैं, अब आप इससे आगे ले जाइए, खोज कीजिए और। तो इस तरह से लगातार जो खोज किए गए हैं, उसको बताया जाता है। तो यह जो है सार्वभौमिक रूप से, इसीलिए इसको सनातन धर्म कहा गया है। तो यह बिल्कुल भी झूठा नहीं है, यह सच्चा है, इसने सारे जो बातें बताई गई हैं सब सही है, इफ़ेक्ट इसके सही है। और जो गलत बातें अगर कहीं उसमें घुस गई हैं, मान लीजिए किसी कारण से किसी ने कुछ घुसा दिया होगा, तो वो गलत बातें निकल जाएँगी बाहर, उससे क्या आपत्ति है। यदि कोई गलत बात प्रमाणित हो जाती है तो वो निकल जाएँगे। हो सकता है कि किसी समय किसी ने कोई चीज़ खोजी तो वो उतना क्लिष्ट नहीं था, उतना एक्यूरेट नहीं था, लेकिन काम चलाऊ था, सही था, लेकिन काम चलाऊ था, तो बाद में और एक्यूरेट जानकारी हो गई तो ठीक है। तो वह भी तो एक विकास की एक अवस्था होती है ना। पहले हम मोटी तो बातें ही तो जानते हैं, फिर उसको और संस्कृत करते हैं और उसे बढ़िया करते हैं, फिर उसे आगे बढ़ते हैं। इस तरीके से ही कोई बात आगे बढ़ती है। और अन्य जो मत हैं वे क्या कर रहे हैं, उन्होंने सिर्फ झूठी कहानी बना रखी है संसाधनों को कब्जा करने के लिए। सनातन धर्म ने कभी कब्जा करने के लिए नहीं कुछ किया, और इसीलिए सनातन धर्म ने कभी किसी को अपना अनुयायी बनाने की कोशिश नहीं की, बल्कि जो सत्य है उसको बताने की कोशिश की। और अन्य मत जो भी इस धरती पर आए उनका सत्य से कोई मतलब नहीं था, उन्होंने कल्पना की, सत्य के नाम पर उन्होंने झूठ परोस करके संसाधनों को और आदमियों को एक वस्तु जैसा व्यवहार किया। इसीलिए आप बाइबल में पढ़ेंगे तो उसमें जीसस कहता है कि मैं तुम्हें वैसे ही पकड़ूंगा जैसे कि मछली पकड़ते हैं लोग। तो मछली समझ रहा है व्यक्ति को, यानी शिकार समझ रहा है, शिकार करेगा, और कह रहा है मैं तुम्हें मछली पकड़ना सिखाऊंगा भी। ये देखिए, यानी अन्य को कैसे फंसाया जाएगा इसका उपाय बता रहा है। कभी भी ट्रुथ क्या है और व्यक्ति कैसे जस्टिस कर सकता है और क्या हमारे में और गहरी अवस्थाएं हैं जिसको कि वैज्ञानिक स्तर पर समझा जा सकता है और समझाया जा सकता है, उसको नहीं बता करके कह रहे हैं कि वो मछली जैसा पकड़ा जाता है, मछुआरे पकड़ते हैं, वैसे मैं पकड़ूंगा और फिर तुमको भी पकड़ना सिखाऊंगा, जिससे कि तुम्हारी जो है और बढ़ोतरी हो जाएगी।
तो इस तरह की मनोवृत्ति से अन्य मत बढ़े, क्योंकि उन लोगों का ध्येय अन्य था। इस्लाम इसी तरह बढ़ा है लूट खसोट से, कैसे लोगों को लूटा पीटा जाए, कैसे उनके संसाधनों को, उनकी औरतों को, उनकी धन संपत्ति को कब्जा किया जाए, कैसे उन्हें मार दिया जाए। तो उन लोगों ने जो धर्म बनाए हैं वे वास्तव में अहितकर हैं, वे झूठे हैं। क्योंकि जब तक आप इस अस्तित्व के किन्हीं चीज़ का वास्तविक निदान नहीं देते हैं, वास्तविक कारण नहीं बताते हैं, तब तक यह नहीं माना जाएगा कि आपने इस अस्तित्व के किसी धर्म को खोज किया। यहाँ धर्म शब्द यह है कि वास्तव में क्या गुण हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, इस अस्तित्व में एक एक पदार्थ का क्या संबंध है, उनके क्या गुण हैं, उसी को धर्म कहा गया। तो सनातन धर्म इसी को धर्म कहता है कि हम एक एक चीज़ को जानें कि किसका क्या धर्म है, मनुष्य को भी जाने कि मनुष्य का क्या धर्म है, एक मनुष्य होने के नाते क्या धर्म है, एक फूल है तो उस फूल का क्या धर्म है, एक अगर खनिज है तो उस खनिज का क्या धर्म है, एक धातु है तो उसका क्या धर्म है, यानी उसके क्या गुण है, उसका क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसको यहाँ धर्म कहा जाता है। तो हर चीज़ का धर्म को यहाँ खोजा गया है, कोशिश की गई है अधिक से अधिक चीज़ों को बताने की। तो इसको बताना यह जो है झूठ नहीं है, यह सही है। लेकिन वहाँ पर तो ऐसा कुछ नहीं है। वहाँ पर जितनी बातें बताई गई हैं, सूरज कहाँ डूब जाता है तो एक मिट्टी के गारे में डूब जाता है, ये इस्लाम बतला रहा है, ये झूठी बात है। तो इस तरह की झूठी बातें का कोई वैल्यू नहीं है। और इस तरह की बातों को फैलाने के लिए भाई समय चाहिए, झूठी बात को फैलाने के लिए तो उसके लिए आदमी की ज़रूरत पड़ती है। सनातन धर्म ने जो बातें बताई है वो कहीं का भी आदमी जान सकता है। और सनातन धर्म ने वैसी बात बताई है कि अगर मनुष्य न भी हो इस धरती पर, इस दुनिया में, तो भी सूरज, पृथ्वी, चाँद ये सब तो रहेंगे ना, इनके संदर्भ रहेंगे, अणु परमाणु ये तो रहेंगे, इनके गुण धर्म रहेंगे। तो उस अर्थ में समझाने की कोशिश की है कि प्राण क्या है, वायु क्या है। इसलिए वायु को कई कैटेगरी में बांटा गया है सनातन धर्म में। अपान वायु, प्राण वायु, उदान वायु, समान वायु, कई तरह के वायु को बांटा गया है। अग्नि को बांटा गया कई तरह के अग्नि, जठराग्नि, कामाग्नि, योगाग्नि, तो कई तरह की अग्नियों का प्रयोग किया गया है। कहने का यहाँ तात्पर्य है कि जो मूल तत्व हैं उसी को सनातन धर्म के ऋषियों ने खोजने की कोशिश की और सनातन भी इसीलिए कहा क्योंकि यह जो है प्राकृतिक है। तो जो नेचुरल फोर्स है, जो नेचुरल लॉ है, जो नेचुरल इवेंट है और जो नेचुरल फेनोमेना है, और जो नेचुरल इफ़ेक्ट है, इन सबको सनातन धर्म के ऋषियों ने खोजा है। इसीलिए सनातन उसका नाम भी रखा है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति व्यक्ति के हिसाब से ये वैरी नहीं करता। यह जो है, इसका प्रभाव, प्रवाह सभी में एक जैसा है, इसीलिए सनातन इसको कहते हैं। सदा से था, सदा रहेगा, इसीलिए सनातन इसे कहा गया है। और यह कोई अंधविश्वास नहीं है, यह बिल्कुल सत्य और तथ्य पर आधारित है। तो इसलिए सनातन धर्म को झूठा नहीं कहा जा सकता है। अन्य मत निश्चित रूप से झूठे हैं, या अगर सनातन धर्म में भी कोई बात ऐसी है जो कि सत्य के आईने में खरी नहीं उतर रही है आज, तो उसे भी खारिज कर दिया जाना चाहिए। उसका धर्म में रहने कोई मतलब नहीं है। सनातन धर्म कभी यह नहीं कहता है कि हमने जो कह दिया वो फाइनल है। सनातन धर्म तो सदैव कहता है कि आप खोजो, हमने भी खोजा, आप भी खोजो, आप भी आविष्कार करो, आप प्रश्न पूछो। सनातन धर्म सदैव प्रश्न पूछने के लिए अनुमति देता है, यह कभी मानने की बात नहीं करता। यह सदैव कहता है जानो, अनुभूत करो, तर्क करो, प्रश्न करो, जिज्ञासा करो। अन्य मत का जिज्ञासा की कोई बात नहीं करते हैं। अन्य मत सीधे कहते हैं जो हम कह दिए उसको मान लो, नहीं तो तुमको मार दिया जाएगा या तुमको बहिष्कृत कर दिया जाएगा, तुमको सजा दी जाएगी। ऐसा यहाँ नहीं है। तो सनातन धर्म ने जो कुछ भी कहा है मानव के हित के लिए कहा है और वैज्ञानिक तरीके से कहा है और मनवाने की कोशिश नहीं की है, बल्कि एक संवाद किया है और आपको सभी को अवसर दिया है कि उसे जांचे, परखे, अगर सही लगे तो जीवन में उतारे, सही नहीं लगे तो उसे छोड़ दे। और उसके लिए कोई इसमें ऐसा नहीं है कि यहाँ कोई दंड का प्रावधान नहीं है, ना किसी प्रकार की निंदा का प्रश्न है। यहाँ निंदा का भी प्रश्न नहीं उठता है, बल्कि उसे सराहना दी जाती है। यहाँ पर सनातन धर्म में सत्य और न्याय को ही महत्व दिया गया है। तो हमारा उत्तर आप समझ गए होंगे। आप चाहे आस्तिक हैं, चाहे नास्तिक हैं, चाहे किसी भी मत के हैं, आप अपने प्रयोग से, अपने तर्क से, अपने बुद्धि से, अपने विवेक से आप परखिए और जो सही लगता है, उचित लगता है, उसे मानिए। मनुष्य को लगातार खोज करना, आज भी मनुष्य खोज कर रहे हैं, सब चीज़ नहीं खोज पाए हैं ना, कभी नहीं खोज पाएँगे सब चीज़। लगातार खोज होते रहेंगे, वैज्ञानिक सदैव होंगे, ऋषि सदैव होंगे। तो खोज जारी रखनी है, जब तक मनुष्य सभ्यता है खोज जारी रहेगी। नित नवीन कुछ न कुछ चीज़ें निकलती रहेंगी, बनती रहेंगी, कुछ न कुछ सिद्धांत आते रहेंगे, कुछ न कुछ प्रक्रियाएँ नई नई होती रहेंगी। तो इस तरह से समाज विकास करता है। और इसी के विकास को वैज्ञानिकों ने जो भी खोजा है, सनातन धर्म यह नहीं मानता है कि किसी ने कहीं अन्य जगह खोज दिया है तो वो सनातन में नहीं आता है, ऐसी बात नहीं है। जिसने भी जहाँ भी कुछ भी सत्य कहा, खोजा, बताया, सिद्ध किया, वह सनातन ही है। तो इसमें इतना ही। ओम।